हेलो फ्रेंड्स मैं मिनाक्षी आपको दिखाने जा रही हूँ आज का वीडियो चीली प्लांट के उपर मेरा जो फर्स्ट वीडियो था वो टॉमेटियोस के उपर था लेकिन आज का वीडियो मैं करने जा रही हूँ चीली प्लांट के उपर देखे प्रण किस तरीके से मेरा चीली प्लांट का ग्रोथ हुआ है ज्यादा मेरे पास चीली प्लांट नहीं है बस चार पांशो ही प्लांट है आप देख सकते हैं इसका ग्रोथ देखिए किस तरीके से इसका ग्रोथ हुआ है इस पे आने वाले इतने सारे चीलीस हमने और एक्छिली हार्वेस्ट कर लिये हैं लेकिन अभी भी फ्लार्स आते जा रहे हैं और चीलीस भी होते जा रहे हैं अब देख सकते हैं कि इस तरीके से चीली प्लांट्स में फ्लार्स आ है रहे और चीलीज भी भरे जा रहा है हार्वेस्ट करने के बावजूद इतने सारे चीलीज है कि आप सोच नहीं सकते इसमें थोड़ा सा और्गनिक पर्टिलाइजर यूज किया गया है और कुछ भी नहीं बस थोड़े से किसी तरीके के बीमारी ना आए उसी के ऊपर हम लोग देखवाल किया हुआ है और फुल सॉनलाइट में हमने रखा हुआ है इसका ग्रोध दिन वदिन बढ़ते जा रहा है और फ्लार्स आते जा रहे है देखिए इसको मैंने लगाया हुआ है मिट्टी के मिट्टी में ही उगाया है देखिए फ्रेंट्स कितने सारे चीली से इसको हम हार्विस्ट करने के बावजूद इतने फ्लावर्स हैं कि और भी कितने सारे चीली सुनले हम अपना तो खा सकते हैं और पडोस में भी बाच सकते हैं इस के संग में दिखाना चाहूँगी कुछ कोरिइंडर्स के लिप्स कुछ कोरिइंडर्स के लिप्स देख सकते हैं आप हम जो घर में यूज करते हैं कोरिइंडर्स उसी को छिड़का हुआ है और उसके प्लांट्स आये हुआ हैं इससे भी हमने फुल सॉनलाइट में रखा हुआ है जिस वज़े से इसका ग्रोथ इस तरीके से हुआ है इस पे हमने कोई फॉर्टिलाइजर्स का यूज नहीं किया गया है बस ऐसे लगा दिये थे और इतने सारे कॉरिइंडर्स हमारे आ गया हैं अब यह हार्वेस्ट करने के लिए रेडी हो चुके हैं बस कुछ दिनों में हम इसे हार्वेस्ट कर लेंगे लेकिन इस तरीके से हार्वेस्ट करेंगे कि यह नेक्स्ट फिर वही पॉधे से और सारे कॉरिएंडर्स निकलाएं अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा